हेलो एव्रिवन तो हम लोग ट्रांस्फोर्मेशन और सिफ्टिंग यह दोनों ग्राफ हम पढ़ लिए थे अब हम ट्रांस्फोर्मेशन और सिफ्टिंग दोनों को यूज करके हम चाहते हैं कि ग्राफ को ड्रॉ करें जाते देखिए जेनल ग्राफ y is equal to mod x से आपके पास ठीक इस टाफ के ग्राफ मुझे ड्रॉ करने हैं और यह सारे ट्रांस्फोर्मेशन और सिफ्टिंग दोनों को यूज करके बनाने हैं ठीक है तो यह पार्थ हमारा आईटी जई मेंस और अड्वांस यह दोनों के लिए बहुत ज्यादे ही इंपोर्टेंट है और यह तो एक नए question यह से आते ही है तैक इसमें questions कैसे आता है यह तो फिर Bondare area पूंचता है कभी कभी तो ये कि यिकल टू मौट-स атели कहा ठीक है मौड все अगर कि अगर सभीट सिफ्ट है अगर फ्लस और सिर्ट हुन तो एक रिट्ट largely है ouais तो यह किसका ग्राफ ऊगया मौन of x plus 1 का graph होगे हैं तो इसको हम क्या कहेंगे mod of x plus 1 का graph होगे ठीक है तो यह हमारा mod of x plus 1 होगे mod of x minus 1 तो जब भी minus आए तो downward shift करने हैं तो इसे graph को मैं यहां पर downward shift कर दिया है यह किसका graph है mod of x minus 1 का graph है ठीक है अब हम third mod of x plus 1 या फिर x minus 1 का mod या x plus 1 का mod तो इस steps के graph मैं ने बताया था जब function के अंदर रहें तो यह right word चाहिए left word आपका shift होते हैं तो सबसे पहले देखिए जैसे यह आपका a वाला part था a वाला part यह रहा जो b वाला part है यह और जिस c वाला part है वो यह रहा ठीक है अब मैं आपको यह d वाला part बताता हूं तो देखिए सबसे पहले यह mod x का था mod x का graph तो कुछ ऐसा ठीक है अब mod of x plus one की बात कर रहे हैं तो जब भी plus रहता है तो हम left word shift करते हैं तो अगर plus one है तो मैं left word shift कर दिया तो इसी graph को मैं left word one unit से shift कर दिया यह सब 1 unit से shift कर रहे हैं यहागी one unit से shift कर रहे है चुकिए one है तो मैं लेक्ट वाड तो यह अगर mod x का graph है तो यह किसका graph होगा mod of x प्लस वन का graph होगा जब भी Ts रहेगा तो left बाइट वार अगर माइनस रहे तो फिर है डाइट वार तो इसको मैं जब कि एक यूनिट आगे शिफ्ट करता हूं कि यह किसका ग्राफ हो गया मॉन अफ x-1 ठीक है तो जो मारा डी पार्फ है वो D पार्ट ये रहा जो आपका E पार्ट है वो ये E पार्ट ये रहा तो इस टैप के हम shifting से आप एक graph को दूसरे जग graph पे shift कर सकते हैं अब हमारा FZH है इसको हम कैसे बनाएंगे इसमें आपका transformation भी लगेगा transformation कैसे लगीगा तो यह बताता हूँ आपको जो f वाला part है तो हमारा part कैंए f f कैसे बनेंगे यह देखिए f है आपको y जुकल टू mod of x minus 1 का graph तो इसका graph कैसे बनेंगे तो सबसे पदेखिए mod x graph कैसा होगा तो mod x graph कुछ यह रहा आपका mod x graph mod of x minus 1 mod of x minus 1 का graph हुआ है mod of x minus 1 का graph हुआ यह जो graph था वो mod x का था लेकिन आपको इसका भी mod लेना है तो किसी function का जब mod लेते थे total का mod लेते थे तो नीचे वाले को क्या करते थे erase करके उपर symmetry लेते थे x axis से तो यह तो mod x का graph था आपका यह जो मैंने draw कर लिया mod of x minus 1 का graph यह रहा तो आप यह function total का total draw कर लिये और फिर इस total का mod तो total का mod करने के लिए क्या करने है नीचे वाले को मिटा नहीं और फिर इसका symmetric up guard दे देने तो यह आपका w tab का graph होगा यह किसका graph होगा mod of x minus 1 का graph होगा ठीक है आपको मैं बताए था जब mod of y is equal to f of x हो तो जब भी अगर y में mod लग जाए तो नीचे वाले जितने भी चीज़े हैं उसको मिटा देना है और मिटा के जो उपर में है जो आपका upward में x axis के उपर में उसका symmetric graph नीचे कर देना है तो सबसे पहले देखिए आपको graph draw करने mod of y is equal to mod of x minus 1 का total का mod तो देखिए इसका graph तो आपको पहले से draw किया हुआ है यह आप पहले से draw किया हुए इसमें आप mod लगा देते हैं तो g वाला पार्ट का आपका इसमें mod लगा दिया मैंने और जो उपर वाला है उसका symmetric ले लो तो उपर वाला कुछ ऐसा है तो उसका symmetric graph में कुछ ऐसा ले लिए यह total जो graph होगा वो क्या होगा mod of y is equal to mod of x minus 1 का mod ठीक है कभी-कभी exam में क्या पूछता है इसका area पूछता है कि find the area bonded by the curve mod of y is equal to mod of x minus 1 का mod तो अगर आपको area इसमें find out करने तो कुछ नहीं यह one unit था यह भी one unit था इस triangle का area क्या होगा half into base into height तो one into one is equal to one by two तो यह one by two है यह भी one by two तो इसका total area कितना होजाएगा two units होजाएगा two square units का area होजाएगा कभी-कभी ऐसे questions आजाते है mod of x minus one total का mod फिर minus one total का mod ठीक है तो इसका graph मैं कैसे draw करूँगा similarly इसी type का मुझे graph बनाने है तो अगला मैं h बताता हूँ तो मेरा last क्या है mod of y is equal to mod of x minus one का mod का minus one का mod तो इस type का अगर आपको graph draw करना है mod of y is equal to mod of x minus one का mod फिर minus one फिर इसका mod इसका आपको graph अगर draw करने तो यह कैसे draw करेंगे वो देखे यह मैं draw करूँगा सबसे पहले तो mod x का graph draw किया तो mod x का graph कुछ यह रहा ठीक है यह mod x का graph हो गया अब mod of x minus one का graph draw करने तो minus one तो एक unit नीचे में डाला हूँ तो एक unit मैंने नीचे डाला ठीक है यह किसका graph हो गया mod of x minus one का graph हो गया ठीक है तो यह mod of x minus one का graph हो गया अब देखे इस total का आपको mod निकालना है तो आप इस total का मैं graph निकालना चाहता हूँ तो क्या होता है जब mod लेते हैं किसी function का तो जो नीचे वाला है उसको मैं मिटाता हूँ और उपर में symmetrical drop कर देता हूँ तो यह किसका graph हो गया यह total का graph हो गया mod of x minus one का mod का यह graph हो गया ठीक है अब आपको फिर minus one इसमें करने तो यह एक और minus one हो गया तो इस total का मैं निकालना चाहता हूँ तो एक unit फिर मुझे नीचे shift करना पड़ेगा इस total graph को तो एक unit मैं नीचे shift करना चाहता हूँ तो फिर मैं एक unit यहां से यहां shift कर दिया यह graph यहां से आ गया यह point यहां से यहां गया इन जेनरल आपका जो graph हो गया वो कुछ ऐसा हो गया यह किसका graph हो गया यह आपका mod of x minus 1 का mod का minus 1 का graph हो गया ठीक है आँ हम चाहते हैं इस total का फिर mod ले लो तो इस total का फिर mod ले लो तो इस total का फिर अगर आपको mod लेने तो क्या करना है जो भी आपका negative वाल अपड़ है उसको चुकि total का mod कर रहा हूँ तो उसके symmetric x axis में डे देने और नीचे वाले को मिटा देने इसके symmetric मैं x axis में x axis के symmetric उपर कर रहा हूँ तो x axis के अगर symmetric करूँगा तो graph कुछ आपका ऐसा रहेगा यह यहाँ तो यह आपका symmetric graph x axis से कुछ ऐसा आएगा और नीचे वाले को क्या करने है मिटा देने ठीक है तो यह किसका graph होगा है इसमें फिर से mod लगा देजे इसका यह graph होगा ठीक है तो इस total का graph यह हो गया अब हम चाहते हैं जब मैं आप इसमें transformation लगाएंगे अब इस total mod में अगर y में अगर mod वह था तो मैंने आपको बताया था नीचे जो भी part है उसको मिटा दो तो नीचे कुछ ही नहीं और जो उपर है उसका symmetric ले लो तो उपर यह इसका symmetric मैं ले लेता हूँ तो इसका symmetric graph कुछ ऐसा होगा ठीक है तो यह symmetric graph इसका यह हो जाएगा यही इसका graph है कभी कभी exam में इसका area भूछ लेता है तो अगर आपको area की बात करें तो जैसे इसका area 2 square unit था इसका भी area 2 square unit तो टोटल 4 square unit हो जाएगा इसका जो area total हो जाएगा area bonded वो कितना हो जाएगा 4 square units कभी कभी exam में क्या होगा देखिए यहां पर कितना यूज अगर 1-1 है तो एक अगर सिर्फ इतना था तो बॉंड कितना area था था 2 square unit अगर एक और minus 1 आ गया तो कितना हो गया 4 square unit ऐसे ही करके यह n रहे हैं तो कितना हो जाएगा तो उसके according आप जनरलाइज कर सकते हैं कभी-कभी exam में आपको यह कितने वीडिय सकते हैं तो उससे आपको नहीं देना एक दो से देखना है बाद जनरलाइज करके उसके according आपको answer निकाल देने हैं तो इस type of question generally आते ही हैं तो transformation खाया है